हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज का दिन है रविवार और Assam और नॉर्थ ईस्ट के करंट अफेयर्स के इस भाग में आज हम फरवरी 14 से लेकर फरवरी 20 तक, यानी कि पिछले रविवार से लेकर इस शनिवार तक के सबसे जो ज्यादा इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको MCQ फॉर्मेट में डिस्कस करेंगे और उसके साथ वहां पे उसके काफी डिटेल्स भी होंगे। तो देखिए, कोई भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हो, चाहे वो एपीएससी हो, यूपीएससी हो, किसी भी स्टेट के पीएससी हो, तो या फिर कोई भी अगर Banking के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो, कुछ भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, Assam और नॉर्थ ईस्ट को बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिए जाते हैं। तो सारे प्रश्न यहाँ पे पूरे हफ्ते के इसको जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से इंपॉर्टेंट होती है वो अखबारों में जो है मिलते तो है, लेकिन उसको एनालाइज डिटेल में हम यहाँ पे करेंगे ताकि आपको याद रखने में भी आसानी हो और रिवीजन के टाइम में भी काफी इजी हो। तो इस वीडियो का पीडीएफ जो है आपको हमारे डिटेल्स हमारे वेबसाइट में मिल जाएगी। और अभी तक के Assam और नॉर्थ ईस्ट के जितने भी वीडियोस एक्चुअली करंट अफेयर्स के हम लोगों ने पिछले कुछ दो तीन महीने से मैं नहीं दे पा रहा था, तो सारे जो प्लेलिस्ट है आपको हमारे डिटेल्स में मिल जाएगी। इसके पीडीएफ और प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो हमेशा की तरह आज भी हम Assam या फिर नॉर्थ ईस्ट के एक टॉपिक से ही शुरुआत करेंगे। तो इस हफ्ते एक्चुअली गुवाहाटी में, तो ये खबर डेफिनेटली आपको आ, सुनाई दिया होगा कि फुट ओवरब्रिज, तीन फुट ओवरब्रिज जो है गुवाहाटी में इसका अनावरण किया गया है Assam के जो health minister doctor Himanta Biswa Sarma ji के द्वारा। तो इसका जो पहला जो फुट ब्रिज जो है ये एक्चुअली इनोग्रेट किया गया था खानापाड़ा में, दूसरा गणेशगुड़ी और तीसरा जो है कामाख्या गेट के ऊपर। तो यहाँ पे देखिए एक चीज कि ये फुट ओवरब्रिज जो है एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। आप अगर रेलवे स्टेशन ट्रेन में कभी आपने सफर किया है तो डेफिनेटली आपने देखा होगा कि नीचे से ट्रेन की पट्टी रहती है, ऊपर से आप यहाँ पे क्रॉस कर सकते हैं। तो सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे लाया गया है कि जहां बहुत ही ज्यादा परेशानी होती है लोगों को रास्ता जो है ये इसको क्रॉस करने के लिए, तो ये फुट ब्रिज बहुत ज्यादा मददगार हो सकते हैं, स्पेशली जो बुजुर्ग लोग हैं उन लोगों के लिए बहुत। तो यहाँ पे देखिए स्टेयरकेस भी है, एलिवेटर्स भी है, एस्केलेटर्स भी है, तो बहुत ही सोच समझ के इसको बनाया गया है। और कामाख्या में, सॉरी, यहाँ पे जो खानापाड़ा एरिया में जो फुट ब्रिज अनावरण किया गया है उसको जो है बैम्बो से डिजाइन किया गया है। तो Assam की रिच कल्चरल हेरिटेज को यहाँ पे दर्शाती है।
और अगर एक चीज देखें कि नेशनल बैम्बो मिशन के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो लगभग 63% जो इंडिया की बैम्बो पॉपुलेशन वो नॉर्थ ईस्ट से ही होती है। तो बैम्बो के साथ नॉर्थ ईस्ट या फिर Assam का एक बहुत ही बड़ा रिलेशन है, तो उसको यहाँ पे दर्शाया गया है। तो एक चीज हमेशा याद रखिएगा, जब भी गवर्नमेंट ऐसी कुछ चीजें हमारे पब्लिक के लिए स्टार्ट करती है तो उसकी देखभाल की जिम्मेदारी हमारी भी होती है। लेकिन क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे लोग ना समझी के वजह से यहाँ पे थूक देते हैं या फिर इसको जो है क्लीन नहीं रखते हैं। तो एजुकेशन का मीनिंग यही है कि आपने जो भी पढ़ा इसका मीनिंग ये नहीं है कि आपने एग्जाम क्रैक किया, आपको जॉब मिल गई, सब काम खत्म। सोसाइटी के लिए भी आपकी बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी भी होती है कि इसको जितना साफ सुथरा रख सके, नहीं तो क्या हो जाएगा बाद में ये जो है डिटोरिएट हो जाता है, ये ख़त्म हो जाता है, गंदा हो जाता है और हम लोग जो है इसको गवर्नमेंट को ही दोषी ठहराते हैं। तो ये भी हमारी ही जिम्मेदारी होती है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। काफी सारे क्वेश्चंस यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। तो आज का जो पहला प्रश्न है, मेजर रालेंगनाओ बोब काथिंग, तो इनको रिसेंटली जो है ऑनर किया गया है। किस वजह से ऑनर किया गया है कि इन्होंने एक स्पेशल टाउन जो है ये इंडिया में इन्होंने इंक्लूड करने में मदद की थी। ये कौन सी टाउन है? तो देखिए यहाँ पे मेजर रालेंगनाओ बॉब काथिंग, ये एक नेशनल न्यूज है, यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये जो है इन्होंने क्या किया था, तावांग जो है, तावांग जो टाउन को इंडिया में मिलाने के लिए इन्होंने बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन इनका रखा गया था। तो इसके लिए इनको जो है ऑनर किया गया है अरुणाचल प्रदेश में एक्चुअली। तो जनरल बिपिन रावत जो chief of the defence staff है ये मौजूद थे यहाँ पे, मेघालय और अरुणाचल के चीफ मिनिस्टर भी मौजूद थे। तो हुआ क्या था कि 1951 में उस टाइम में क्या होता कि इंडिया को तो इंडिपेंडेंस मिल चुकी थी, लेकिन अरुणाचल प्रदेश का नाम उस टाइम जो है नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी यानी कि नेफा था। ओके, डेफिनेटली आपने ये वर्ड सुना ही होगा। तो यहाँ पे उस टाइम जो है Assam के जो गवर्नर थे जयराम दास दौलतराम, तो उन्होंने जो है मिस्टर मेजर बॉब काथिंग, इनको जो है आ, ये बॉब काथिंग जो है ये उस टाइम एक पॉलिटिकल ऑफिसर थे नेफा के। तो गवर्नर जयराम दास दौलतराम Assam के जो गवर्नर थे, Assam जो है उस टाइम अरुणाचल प्रदेश भी Assam के ही इंक्लूडेड थी यहाँ पे। तो यहाँ पे उनको एक ऑर्डर दिया गया कि जो है तावांग को इंक्लूड करने के लिए। तो ये ऑर्डर जो है इसको प्रोसेस करने के लिए यहाँ पे उन्होंने लगभग 200 शोल्डर और 200 सैनिक यहाँ पे और लगभग 600 यहाँ पे पोर्टर्स को लेके 17 जनवरी 1951 को उन्होंने तावांग तक यहाँ पे विजिट किया। तो यहाँ पे एक चीज याद रखिएगा कि वर्ल्ड वार टू से पहले तवांग जो थी उस टाइम में जो है ये तिबेटियन गवर्नमेंट के अंदर थी, वो तो उस टाइम जो है तिब्बत और चाइना अलग-अलग हुआ करती थी, तो तवांग तिब्बत के अंदर हुआ करती थी। तो यहाँ पे क्या हुआ कि इन्होंने अपने डिप्लोमेटिक स्किल्स का यूज किया। तो ये बेसिकली जो है एक्चुअली ये एक नागा कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं मेजर जो है साहब, और ये एक्चुअली उस टाइम जो है मणिपुर से ये उनकी रेसिडेंस जो उनकी लोकेलिटी हुआ करती थी। तो इन्होंने अपनी डिप्लोमेटिक स्किल्स के हिसाब से इन्होंने यहाँ पे जो उस टाइम में मोनपा जो कम्युनिटी थी तवांग के उस एरिया में, तो वहाँ पे उनके प्रॉब्लम्स को एड्रेस किया। तो वहाँ पे उन लोगों को क्या हुआ था कि काफ़ी ज़्यादा टिबेटियन गवर्नमेंट ने वहाँ पे टैक्स इंपोज कर दिया था। तो इन्होंने वहां पे क्या किया, जो प्रॉब्लम्स को एड्रेस करने के बाद वहां पे उनको एश्योरेंस दिया गया उनके जो मोनपा कम्युनिटी के लोगों को कि अगर वो इंडिया में आ जाते हैं तो कभी भी उनको ऐसे परेशानी नहीं होगी। तो उसके बाद जब उनको एश्योरेंस दिया गया तो इमीडिएटली यहाँ पे Assam राइफल्स के मदद से वहां पे जो तिरंगा लहराया दिया गया तवांग और बुमला में। तो इसी तरह तवांग जो है इंडिया में इंक्लूड कर दिया गया था और ये इनकी बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन थी, तो इनको इस बार जो है ऑनर किया गया है। तो एक चीज याद रखिएगा कि अरुणाचल प्रदेश जो है पहले Assam का ही पार्ट हुआ करता था। 1972 में अरुणाचल प्रदेश जो है Assam से सेपरेट हो गया था और उसको एक यूनियन टेरिटरी का दर्जा मिला गया था। ओके, तो क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स पे लिख के बता सकते हैं कि अरुणाचल प्रदेश को स्टेटहुड कब मिला था? यानी कि पहले तो ये यूनियन टेरिटरी हुआ करती थी, स्टेटहुड इसको जो है कौन से साल मिला था, ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स पे लिख के बतानी है। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। तो रिसेंटली जो Assam state film finance and development authority के द्वारा जो आ, काफी सारे जो फिल्मों के ऊपर यहाँ पे जो सब्सिडी देने का फैसला किया है यहाँ पे चीफ मिनिस्टर ने, तो लगभग एक करोड़ की यहाँ पे सब्सिडीज दी जाएगी। तो कितने सारे फिल्म्स को यहाँ पे जो है सिलेक्ट किया गया है। तो देखिए यहाँ पे काफी सारे ऐसे प्रश्न भी बनते हैं जहां पे आपको एग्जाम में एग्जैक्टली उस प्रश्न को नहीं पूछा जाएगा या पूछने का संभावना कम है, लेकिन उसके साथ जो रिलेटेड नॉलेज है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किसी ना किसी एंगल से आपको यहाँ पे मदद करेगी, चाहे वो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से हो, मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से हो, इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से हो, या फिर नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से आपको बहुत ज्यादा मदद करने वाली है। तो यहाँ पे जब भी कुछ प्रश्न हम, हम लोग को यहाँ पे मिलता है तो कोशिश करनी चाहिए कि उस प्रश्न से जो इंफॉर्मेशन वो हम लोग कैसे मौजूद किया जा सके। तो यहाँ पे वही टेक्निक हम लोग यूज करते हैं।
देखने में तो इंफॉर्मेशन कुछ भी नहीं है, लेकिन अगर आप डिटेल में देखेंगे तो बहुत सारा इंफॉर्मेशन वहाँ से आप निकाल सकते हैं, तो किसी ना किसी एंगल से आपको डेफिनेटली बहुत मदद करने वाली है। तो यहाँ पे देखिए Assam के चीफ मिनिस्टर मिस्टर सर्बानंद सोनोवाल ने यहाँ पे एक प्रोग्राम ने मेंशन किया गया है कि Assam state film finance and development के द्वारा यहाँ पे लगभग 55 फिल्म्स को जो है यहाँ पे 1 करोड़ की सब्सिडी दी जाएगी। तो यहाँ पे लगभग 45 फीचर फिल्म्स होगी, 6 यहाँ पे डॉक्यूमेंट्रीज होंगी, 4 शॉर्ट फिल्म्स यहाँ पे होगी। तो यहाँ पे 2016 के एक अप्रैल से लेके 2020 के जो 31 मार्च तक जितने भी फिल्म बनी है उनके जो प्रोड्यूसर्स को ये जो है सब्सिडी मिलेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गवर्नमेंट ने कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से भी जो Assam के फिल्म हो, रीजनल मूवीज हो, यहाँ पे डॉक्यूमेंट्रीज, उसको भी आगे बढ़ना बढ़ाने के लिए यहाँ पे कुछ ना कुछ स्टेप्स लिए हैं। तो मेंस में ऐसे जो पॉइंट्स जो है आपको बहुत ज़्यादा मदद कर सकता है अगर ऐसे सवाल पूछे गए तो। तो यहाँ पे देखिए कि Assam state film finance and development authority इसके जो है यहाँ पे चेयरमैन जो है उनका नाम है सुमन हरिप्रिया। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे गुवाहाटी प्लेनेटोरियम, जो गुवाहाटी तारका गृह हम जिसको जानते हैं, इसकी स्थापना कौन से साल हुई थी? तो यहाँ पे देखिए एक चीज की आपको ये जाननी भी चाहिए कि स्थापना कब हुई थी। स्थापना हुई थी 1994, तो इसका सही उत्तर है 1994। लेकिन प्रश्न कुछ और है यहाँ पे। प्रश्न क्या है यहाँ पे देखिए कि गुवाहाटी प्लेनेटोरियम तो एक है कि नॉर्थ ईस्ट का पहला एस्ट्रोनॉमिकल रिसर्च सेंटर जो है, ये Assam और नॉर्थ ईस्ट का ये पहला एस्ट्रोनॉमिकल रिसर्च सेंटर है। तो रिसेंटली एक एस्ट्रोनॉमिकल गैलरी और वर्चुअल रियलिटी जोन जो है गुवाहाटी प्लेनेटोरियम में इसका जो है शुरुआत यहाँ पे की गई है और इसको जो है शुरू की गई है in collaboration with creative museum designs Kolkata, department of design IIT Guwahati के साथ। तो यहाँ पे Assam science and technology minister mister Keshab Chandra Mahanta ने इसका अनावरण किया गया है और इससे रिलेटेड एक यहाँ पे सोवेनियर भी स्टार्ट किया गया था जिसका नाम है ताराघर। ओके, तो यहाँ पे देखिए कि इससे रिलेटेड ही न्यूज़ है। कभी-कभी ऐसा होता है कि काफ़ी सारी छोटी-छोटी न्यूज़ उससे रिलेटेड क्वेश्चंस तो नहीं बन सकते हैं, पॉसिबिलिटी नहीं, लेकिन फिर भी आपको जाननी चाहिए। तो क्योंकि अगर हम लोग यहाँ पे डिस्कस भी कर लेंगे तो ये आप अगर सुन भी लेंगे तो कभी ना कभी आपको याद आ सकता है और उसको आप रिलेट कर सकते हैं। नॉट नेसेसरी हर चीज जो है आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से ही देखेंगे, नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पे Assam के chief minister mister Sarbananda Sonowal ने रिसेंटली 4 पुलिस स्टेशन जो है इसकी शुरुआत की थी, हुजाई, जोरहाट, चराइदेव और वेस्ट कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट में अंडर मैत्री स्कीम।
मैत्री स्कीम। तो अगर पूछा जाए कि मैत्री स्कीम किससे रिलेटेड है तो ये पुलिस स्टेशन से रिलेटेड, इसके अंदर जो है चार पुलिस स्टेशन शुरुआत की गई थी। और रिसेंटली अगर देखा जाए यहाँ पे north east zone cultural centre ने यहाँ पे जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर आती है, यहाँ पे पंद्रहवां शिल्पग्राम महोत्सव जो है गुवाहाटी में इसका शुरुआत किया गया था, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर जो आती है यहाँ पे। तो इस फेस्टिवल में नॉर्थ ईस्ट के अलग-अलग जो भी स्टेट्स है जैसे कि Assam, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, सिक्किम, त्रिपुरा, तो उनके जो यहाँ पे शिल्पकार अपनी प्रोडक्ट्स को यहाँ पे जो है प्रेजेंट कर सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि जो शिल्पकार को भी काफी प्रोत्साहन मिलता है यहाँ पे। ओके, तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो रिसेंटली Assam में एक बहुत ही रेयर स्पीसीज जो है इसको स्पॉट किया गया था। तो ये कौन सा स्पीसीज है? तो ये स्पीसीज जो है आप देख सकते हैं बहुत ही एक ब्यूटीफुल डक है, इसको हम बोल सकते हैं मैंडरिन डक। ओके, देख सकते हैं आप, ऐसे लगता है कि इस डक को जो है होली आने वाली है तो होली के रंग से इसको जो है रंगा गया है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत है, नेचुरल कलर है ये। इस डक का नाम है मैंडरिन डक। ओके, तो ये डक को जो है यहाँ पे तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट के जो मागुरी मोटापोंग बिल है, डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क के ही बहुत पास है, यहाँ पे इसको स्पॉट किया गया था लगभग 120 सालों के बाद। तो 120 साल के बाद ये डक को यहाँ पे देखने को मिला है। तो ये जो है डक को जो एक बर्ड का जो वेबसाइट है जिसका नाम है ई बर्ड, तो ई बर्ड के वेबसाइट ने इसको वन ऑफ द स्मॉलेस्ट और one of the majestic bird Asia का यहाँ पे दर्जा दिया गया है यहाँ पे। तो ये डक जो है ज्यादातर आपकी ब्रीडिंग इसकी होती है रशिया में, कोरिया, जापान और नॉर्दर्न पार्ट ऑफ चाइना। कभी कभार इंडिया के अलग-अलग जगह या फिर नॉर्थ ईस्ट में ये देखने को मिल जाती है, लेकिन अपनी जो यहाँ पे माइग्रेशन रूट को कभी भी फॉलो नहीं करती है। माइग्रेशन रूट क्या होती है कि समर में सपोज मान लीजिए कि कोई भी यहाँ पे बर्ड्स है, ये पर्टिकुलर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ज्यादा रहना पसंद करती है और जब भी यहाँ पे विंटर आती है ग्रेजुअली उन लोग पसंद करते हैं कि थोड़ा सा साउदर्न हेमिस्फीयर तक चली जाए ताकि यहाँ पे उन लोगों के लिए सुइटेबल क्लाइमेट मिल सके। तो आने के टाइम और जाने के टाइम उन लोग का एक रूट रहता है जो उनकी माइग्रेशन रूट होती है, लगभग वही रूट उन लोग फॉलो करते हैं। लेकिन ये बर्ड जो है ज्यादातर देखने को नहीं मिलता है कि वही रूट उन लोग फॉलो कर रहे हैं, तो बहुत ही रेयरली इनको जो है देखने को मिलता है यहाँ पे। तो ये Assam के तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में 120 साल के बाद जो है इसको देखने को मिला है यहाँ पे। और अगर बात करेंगे यहाँ पे बहुत ही नेटिव स्पीसीज जो अगर Assam के बारे में, जैसे कि वन हॉर्न राइनो डेफिनेटली आप लोग जानते हैं, वाटर बफेलो है, पिग्मी हॉग जिसको नौल गाहोरी भी बोलते हैं हम, देन स्वाम डियर है, गोल्डन लंगूर हो गई यहाँ पे, होलॉक गिबन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। होलॉक गिबन ये न्यूज में भी थी यहाँ पे, याद रखिए कभी-कभी पूछा जा सकता है कि इनमें से नेटिव कौन सी है, तो होलॉक गिबन यहाँ पे Assam के नेटिव है। यहाँ पे पिग टेल मार्क्यू एक जो बंदर है यहाँ पे, तो ये सब जो है Assam से नेटिव है। कभी-कभी ये जो है न्यूज में आती रहती है, तो इसके बारे में भी आपको ध्यान रखनी चाहिए। तो यहाँ पे एक ही टॉपिक से रिलेटेड काफी सारे प्रश्न को, काफी सारे इंफॉर्मेशन को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं ताकि आप लोग को यहाँ पे बहुत ही फायदा हो सके। यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, Assam रेजिमेंट इसकी स्थापना कौन सी साल हुई थी? तो Assam रेजिमेंट इसकी स्थापना हुई थी 1941 में। तो ये जो है मेन इंफॉर्मेशन है, लेकिन इसका न्यूज अलग है यहाँ पे। तो देखिए इस बार जो है Assam रेजिमेंट और अरुणाचल स्काउट्स, इन दोनों को जो है इंडियन आर्मी का 106 एयरफोर्स स्क्वाड्रन जो तेजपुर में है, इसका यहाँ पे एफिलिएशन मिला है। अभी 106 एयरफोर्स स्क्वाड्रन ये क्या है, सुखोई 30, सुखोई 30 जो है यहाँ पे इंडियन एयरफोर्स का ईस्टर्न कमांड जो है इसका एक पार्ट है यहाँ पे, तो इसका एफिलिएशन मिला है। और 106 जो है यहाँ पे एयरफोर्स स्क्वाड्रन जो है one of the most decorated squadron है इंडियन एयरफोर्स का, जिसको अब तक 3 महावीर चक्र और 7 वीर चक्र मिला है। तो यहां तक हम लोगों ने समझ लिया। तो Assam रेजिमेंट इसने जो है अपनी कंट्रीब्यूशन जो है 1971 में जो है इंडिया पाकिस्तान वार या फिर बर्मा कैंपेन के टाइम में भी अपना जो है यहाँ पे पार्टिसिपेशन दिया था। तो आप लोग डेफिनेटली यहाँ पे सोच रहे होंगे कि भाई ये रेजिमेंट क्या है। कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग खबर को तो पढ़ लेते हैं, लेकिन उससे रिलेटेड काफी सारे इंफॉर्मेशन को हम लोग स्किप कर देते हैं। लेकिन अगर देखिए 5 मिनट भी आप लोग ध्यान से देंगे, उससे रिलेटेड जो इंफॉर्मेशन वो जिंदगी भर के लिए आपकी मदद करेगी यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे रेजिमेंट के बारे में अगर जानेंगे, यहाँ पे इंडियन आर्मी को हम थोड़ा सा आइडिया लेना पड़ेगा आपको। तो इंडियन आर्मी जो है largest component of Indian arm force की इंडियन नेवी हो गई, यहाँ पे इंडियन एयरफोर्स हो गई, तो सभी को मिला के इंडियन आर्मी के साथ टोटल यहाँ पे पॉपुलेशन जितनी है यहाँ पे, यानी कि संख्या जिसके इसकी 80% सिर्फ इंडियन आर्मी में ही है। ओके, तो यहाँ पे देखिए लगभग 1.2 एक्टिव और 1 मिलियन जो रिजर्व ट्रूप्स यहाँ पे इंडियन आर्मी में मौजूद है। अभी इतनी बड़ी जो है यहाँ पे पॉपुलेशन को मेंटेन करने के लिए यहाँ पे कुछ सिस्टम में इसको डिवाइड किया गया है। तो इंडियन आर्मी को मेनली 7 जो है ऑपरेशनल कमांड्स में डिवाइड किया गया है और इसके जो चीफ होते हैं ये होते हैं कमांडर इन चीफ। अभी ये अलग-अलग कमांड्स को क्या अलग-अलग क्रॉप्स में डिवाइड किया गया है। ओके, अलग अलग क्रॉप्स को अलग अलग ब्रिगेड्स में डिवाइड किए गए हैं और ब्रिगेड्स के जो हर यहाँ पे देखिए, हर यहाँ पे पॉइंट में एक चीफ होंगे। यहाँ पे हर ब्रिगेड के जो चीफ हैं यहाँ पे उनको ब्रिगेडियर बोला जाता है और हर ब्रिगेड को यहाँ पे अलग अलग बटालियंस में डिवाइड किया गया है। अभी बटालियन को भी रेजिमेंट बोला जाता है, यानी कि बटालियन और रेजिमेंट दोनों का मतलब सेम होता है। तो अलग अलग काफी सारे रेजिमेंट यहाँ पे मौजूद है, तो उनमें से Assam रेजिमेंट इसकी स्थापना हुई थी 1941 में और इसको जो है 106 इंडियन एयरफोर्स स्क्वाड्रन तेजपुर इसका एफिलिएशन में है। तो मेन खबर यहाँ पे यही है। और अगर बात करेंगे इंडिया की जो बिगेस्ट रेजिमेंट जो है जाट रेजिमेंट, सबसे बिगेस्ट रेजिमेंट है इंडिया की, जिसकी स्थापना हुई थी 1795 में। तो एक ही टॉपिक से काफी सारे इंफॉर्मेशन हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आप बोल सकते हैं क्वेश्चन ऑफ द वीक, सीधा सीधा आपका एपीएससी प्रीलिम्स या फिर यूपीएससी में इनडायरेक्टली ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि भारत का जो लॉन्गेस्ट ब्रिज, तो अलग-अलग जगह में इसकी इंफॉर्मेशन अलग-अलग है। कहीं पे बोला गया है कि 19.26 किलोमीटर, लेकिन जब ये बन के तैयार होगी तभी थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा, लेकिन आप मान सकते हैं कि 18 से 19 किलोमीटर के बीच में होगा। India's longest road bridge, India's longest road bridge जो है ये ब्रह्मपुत्र के ऊपर होगी। ये धुबरी कौन से टाउन के साथ जोड़ेगी, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बतानी है। तो ये जो है धुबरी को जोड़ेगी आपको फुलबाड़ी के साथ। ओके, तो यहाँ पे भारत के प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र मोदी ने इसका जो आधारशिला इसका रखा है रिसेंटली, धुबरी फुलबाड़ी ब्रिज इंडिया का लॉन्गेस्ट रोड ब्रिज जो यहाँ पे बनने वाली है, थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंस का आधारशिला रखा गया है। तो ये ब्रिज जो है धुबरी को यहाँ पे जो है फुलबाड़ी, फुलबाड़ी जो है साउथ सालमारा मानकाचार यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट में आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे मेघालय से जो कनेक्टिविटी काफी ज्यादा बढ़ सकती है, जिससे Assam और मेघालय को यहाँ पे कनेक्टिविटी बढ़ सकती है। तो यहाँ पे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंडिया की लॉन्गेस्ट ब्रिज जो बनने वाली है Assam को कौन से स्टेट के साथ जोड़ सकती है, तो ये Assam को मेघालय के साथ जोड़ेगी यहाँ पे। तो इसके लिए लगभग जो है 4000 करोड़ रुपीस जो है यहाँ पे खर्चा होगा। और इस ब्रिज को जो बनाया गया है नेशनल हाईवे 127 बी के ऊपर, और इसका जो फंडिंग एजेंसी जिसका नाम है जापान इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम जीका भी बोलते हैं, तो जे फॉर जीका, जे फॉर जापान, ऐसे आप इसको याद रख सकते हैं। और रिसेंटली अगर बात करेंगे ब्रिज से ही रिलेटेड जो है यहाँ पे भारत के प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र मोदी ने यहाँ पे माजुली और जोरहाट के बीच में एक 8 किलोमीटर लंबा जो है एक ब्रिज इसका जो है इसका भूमि पूजन भी किया है, इसका आधारशिला भी रखा गया है यहाँ पे। और इसकी शुरुआत जो है एनडीए की गवर्नमेंट ने 2016 में रखी थी यहाँ पे, तो इसका भी कंस्ट्रक्शन ही बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप मान सकते हैं कि क्वेश्चन ऑफ द वीक.
आगे बढ़ते हैं यहाँ पे Ali Aye Ligang festival, very very important, ये कौन से कम्युनिटी के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है? तो आली आए लिगंग फेस्टिवल जो है यहाँ पे इसको सेलिब्रेट किया जाता है मिसिंग कम्युनिटी के लोगों के द्वारा। तो ये एक स्प्रिंग फेस्टिवल है जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है और यहाँ पे इसको आहू पेदी कल्टीवेशन से जोड़ के देखा जाता है। तो आली इसका मीनिंग है लेग्यूम्स, आई इसका मीनिंग सीड और लिगंग यानी कि शो, यानी कि जो सीड्स होते हैं उसको जो यहाँ पे स्प्रेड करने का एक फेस्टिवल, एक तरीका होता है जिससे लोग एक अलग-अलग अपनी कल्चरल हेरिटेज को शो करके, अपने जो कल्चरल स्किल्स को शो करके यहाँ पे बहुत ही खुशी मना के इसको स्टार्ट किया जाता है। तो इस बार डिब्रूगढ़ में जो मिसिंग कम्युनिटी के लोग हैं वहाँ पे इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया गया, अलग-अलग रिचुअल्स, अलग-अलग कस्टम्स के साथ यहाँ पे मुरंग घर में यहाँ पे सेलिब्रेट किया गया। तो एक चीज देखिए कि कल्चर से रिलेटेड Assam कल्चर हो गई, यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट के कल्चर, यहाँ पे एक ना एक आपको प्रश्न डेफिनेटली मिलेगा। कोशिश कीजिएगा कि जितना हो सके आप उसको याद रख सके, आप नोट करके रखिए बहुत सी चीजों को। साथ में ही मैंने यहाँ पे डिस्कस करने का यहाँ पे किया है ताकि थोड़ा सा आप at least exam point of view से आपको मदद मिल सके। अगर बात करेंगे बोडो कम्युनिटी लोगों के जो फेस्टिवल है यहाँ पे बैसागु फेस्टिवल है, दोमासी फेस्टिवल है, कटरीगाचा फेस्टिवल है, यहाँ पे खेराई फेस्टिवल, ये बोडो कम्युनिटी के द्वारा सेलिब्रेट किए जाते हैं। Then Karbi community के द्वारा सेलिब्रेट जो किए जाते हैं रोंगकेर, हाचेल केकान, ये कार्बी कम्युनिटी के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। देवरी जो कम्युनिटी है उनके द्वारा जो सेलिब्रेट किया जाता है बाकू बिसु, मागियो बिसु, जॉयदाम, ये देवरी कम्युनिटी के द्वारा। दिमाशा कम्युनिटी के द्वारा जो सेलिब्रेट किया जाता है जिसको बोला जाता है बुशु, बुशु फेस्टिवल दिमासा कम्युनिटी के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। ताई फाके जो है पोई संकेन कम्युनिटी के द्वारा सेलिब्रेट किए जा सकते हैं। और भी अगर आप लोग को लगा कि कुछ कुछ कम्युनिटी के द्वारा और भी इस फेस्टिवल जो सेलिब्रेट किए जाते हैं, अगर आप शेयर करना चाहते हो तो डेफिनेटली कम्युनिटी जो कमेंट बॉक्स में हम लोग के साथ शेयर कर सकते हैं यहाँ पे। तो रिसेंटली Assam में रोपेक्स सर्विस जो है ये शुरू होने वाली है, तो ये कौन से प्रोजेक्ट्स के इंक्लूडेड है? तो रेप रोपेक्स मतलब क्या है कि ऐसा एक यहाँ पे बहुत ही लाइट वेटेड जहाज है, लगभग ए सौ से लेके डेढ़ सौ लोग यहाँ पे पैसेंजर जो है यहाँ पे थ्रू ब्रह्मपुत्र यहाँ पे ट्रेवल कर सकते हैं। तो काफी कम टाइम जाएगी। तो ये रोपेक्स वेसल है यहाँ पे, तो ये जो है प्रोजेक्ट इंक्लूडेड है महाबाहु ब्रह्मपुत्र प्रोजेक्ट के इंक्लूडेड। तो यहाँ पे भारत के प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र मोदी ने तीन रोपेक्स सर्विसेज के बारे में जो है यहाँ पे मेंशन किया, इसके बारे में अनावरण किया गया है। तो तीन रोपेक्स में से पहला जो है माजुली और निमाती, ये रोपेक्स सर्विस, तो इसमें टोटल डिस्टेंस काफी कम हो जाएगी माजुली और निमाटी घाट के बीच में, 11 घंटा से लेके इसको एक घंटे में इसको कन्वर्ट किया जाएगा, यानी कि 10 घंटे की बचत। Then south Guwahati और नॉर्थ गुवाहाटी के बीच में नॉर्थ जो है रोपेक्स सर्विस स्टार्ट किया जाएगा, जिससे जो है यहाँ पे तीन घंटे को तीस मिनट में बदला जाएगा, कम किया जाएगा यहाँ पे। देन धुबरी और हाथी सिंगीमारी इसमें जो है एक रोपेक्स सर्विस जो है शुरू की जाएगी यहाँ पे। तो इसमें भी जो है आठ घंटे को तीन घंटे में यहाँ पे कम किए जाएंगे। तो और यहाँ पे फुलबाड़ी, जो धुबरी फुलबाड़ी ब्रिज के बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है यहाँ पे। तो देखिए मेनली यहाँ पे एक चीज होती है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन जितना ज्यादा होगा उतना ही ज्यादा इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी यहाँ पे कल्चरल एक्सचेंजेस ज्यादा होती है यहाँ पे। तो ये कम्युनिकेशन पे बहुत ज्यादा ध्यान दिया गया है यहाँ पे। तो महाबाहु ब्रह्मपुत्र प्रोजेक्ट, इस प्रोजेक्ट के इंक्लूड ही धुबरी फुलबाड़ी ब्रिज और जो इसका फाउंडेशन स्टोन रखा गया, आधारशिला रखा गया और जो भूमि पूजन जो है माजुली ब्रिज का यहाँ पे रखा गया है यहाँ पे। तो रोपेक्स सर्विस इसको लॉन्च किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के द्वारा और मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग जो है इसके मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो है इनका नाम है मनसुख लाल मांडविया। तो आपको मुझे कमेंट बॉक्स पे लिख के बतानी है कि ब्रह्मपुत्र के ऊपर सबसे लॉन्गेस्ट ब्रिज कौन सी है। याद रखिए मैंने ब्रह्मपुत्र के ऊपर पूछा है, Assam के अंदर नहीं। ब्रह्मपुत्र के ऊपर सबसे लॉन्गेस्ट ब्रिज कौन सा है ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स पे लिख के बतानी है। तो इस हफ्ते के Assam और नॉर्थ ईस्ट के करंट अफेयर्स में बस इतना ही। काफी सारे क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस किए। मेनली देखिए यहाँ पे पॉलिटिकल न्यूज़ेस हम लोग बहुत ज्यादा डिस्कस नहीं करते हैं यहाँ पे, लेकिन जो न्यूज़ेस आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से इंपॉर्टेंट हो या फिर आपके नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से आपको बहुत ज्यादा मदद करेंगी, वैसे ही क्वेश्चन जो है हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं। इस वीडियो के पीडीएफ आपको हमारे वेबसाइट में मिल जाएगी और इसका प्लेलिस्ट जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से जाके उसको फॉलो आप कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीक हम फिर से मिलेंगे Assam और नॉर्थ ईस्ट के करंट अफेयर्स में। बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग देख यहाँ पे डिस्कस करेंगे और इस चैनल को प्लीज आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और एक चीज हम लोग बोलना चाहते हैं कि इसी के साथ जो है हम लोगों ने कुछ ही दिन पहले Assam आर्ट एंड कल्चर और Assam हिस्ट्री इसके ऊपर भी जो है दो वीडियोस हम लोगों ने डिस्कस किया है। यहाँ पे वीडियोस हम लोग चले, Assam कल्चर तो ये खत्म हो चुका है, इसका भी प्लेलिस्ट में आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पे Assam कल्चर लगभग बारह वीडियोस है एमसीक्यूज और Assam हिस्ट्री ये अभी चल रही है, तो दोनों को ही आप फॉलो कर सकते हैं, बहुत ज्यादा आपको हेल्प करने वाली है फॉर एग्जाम प्रिपरेशन। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।